ये तस्वीरे जब आज कांधे पर अपने लोगों के वो अपने आखरी सवर पर जा रहा है और यहीं पर मिटी में उसे दफना दिया जाएगा माफिया डौन अतीक एहमत को भी उसके भाई अश्रफ को भी कब्र खुद गई है और वहीं पर दोनों के शब को डाला जाएगा जो परिवार के लोग है उन्हें आने दिया गया है एक बार फिर से आपको बता दें इस बात के आशंका जाहिर की जा रही थी जब असद को दफना जा रहा था तब भी कि शायस्ता परवीन असद की माँ अतीक एहमत की बीवी आ सकती है नहीं आई एक बार फिर से फरार बताई जा रही है और शायस्ता परवीन के बारे में या आशंका जाहिर की गए कि वहाँ पर पहुँच गई है कई बुरका पेनी महिलाएं वहाँ पर आई थी लेकिन पुलिस इसकी पुछ्टी नहीं कर रही है अरविन दोचा के पास एक बार फिर से चलते हैं हमारे सेयोगी जो लगतार वहीं से कवरज दिखा रहे हैं शब पहुच गया है कबर खुद गई है कुछी देर में दफना दिया जाएगा जिस प्रयाग राज को एक वक्त पर खौफ से डराया था उसी प्रयाग राज में आज दफन हो रहा है अतीक एहमद और उसका भाई अश्रफ लेकिन कन्फरमेशन नहीं हो पाया शैस्ता के बारे में नारविन अरविन आवाज आ रही है जी बिल्कुल देखें मैं अंजना अपने दो तीन बातों का जिक्र क्या देखी एक तो ये अपने आप में एक तस्वीर ये गवाही देती है कि जब कानून का डंडा चलता है और अगर कानून मन मना ले कानून का डंडा चलता है तो उसके बाद बड़े से बड़े माफिय जुठता है लेकिन इन दोनों काफी सियासी बयान बाजी होती है जब किसी भी राज में कानून व्यवस्था कराब होती है तो उन सियासत डानों को यह सोचना चाहिए अतीक हहमत क्या था वो एक गली का गुंडा था लेकिन उस पर सियासी कृपा बरसी उसके बाद वो वीधा पहलाता है किस तरीके से अतीक और उसके गुर्गों ने यहां तक कि उसके भाई ने कई लोगों को मौत के घाट उतारा जिसकी चाहिए उसकी जमीन कबजा कर ली जेल में रहते हुए उसने लखनों के व्यापारी को किड्नैप कर लिया और तो और जिस जुडिसियल सिस्टम क की बात की जाती है खास तोर से जब असत का इंकाउंटर हुआ था उस दोरान तो आपको ये भी बताता चलूं कि अतीक एमन ने साल 2012 में जब जेल से चुनाओ लड़ने कामबन बनाया तो उसने बेल अप्लिकेशन प्रियाग राज हाई कोट में मूव की थी दस जजों ने वो बेल अप्लिकेशन सुनने से मना कर दिया था अभी कुछ दिन पहले ही हमारी एक प्रियाग राज में तेरा डियाई जी रेंग के ऑफिसर से बात हुई उन्होंने कहा कि अतीक से जज भी डरते थे शायद यहीं बज़ा कि दस जजों ने वो बेल अप्लिकेशन सुनने स मना कर दिया यह अतीक हमत का खौफ था लेकिन इस तरह के अतीक हमत जैसे लोग पैदा कैसे होते हैं जब सियासी संग्रक्षण मिलता है यह कड़वी सच्चाई है और इस वज़ह से चकिया जहां इस वक्त मैं मौझूद हूँ यहां के एक गली का गुंडा जब उस पर सिय सासत की कृपाबरसी विधायक बना सांसत बना उसके बाद वो और उसके लोग लगातार एक के बाद एक बड़ी वरदाते करते रहे हाला कि कुछ सालों से वो जेल में बन था लेकिन अचानक से वो जेल से साजिस रसता है और ऐसी साजिस जिस से योगी प्रसासन योगी सरक पुलिस कर्मियों की मौत हो जाती है तो ऐसे में जो यूपी पुलिस से जुड़े बड़े अधिकारी से हमारी बात हुई उनका कहना है कि जिस कुरूरता से पुलिस वालों को मारा गया, अगर पुलिस एक्षन नहीं लेती, तो शायद योगी प्रसासन का जो इकबाल है, वो कहीं न कहीं मिट्टी में मिल जाता है, इस वज़े से न सुर्फ सीयम योगी, बलकि जो तमाम बड़े अधिकारी है, वो एक्षन में आए तमाम लोगों की धर पकड़ शुरू ही अतीक हैमत पे फायारदज हुई असरफ पे फायारदज हुई साहिस्ता पे फायारदज हुई असरफ पे फायारदज हुई किसी पे 5 लाग का किसी पे 50 जार का इनाम रखा गया अतीक एहमत को साबरमती जेल से लाया गया जो असरफ है उसको बरिली जेल से लाया गया और सभी पे कानून का डंडा चलने लगा कानून का डंडा कुछ सालों पहले भी चला अंजला आप जानकर चोग जाएंगी 1168 करोड की अवयत कबजे की जो प्रपर्टी मुक्ट कराई गई थी जो भोले भाले मासूम लोगों को डरा धमका कर कबजा की गई थी लेकिन ये सीधी तस्वीरे अरविंद हम अंदर की भी तस्वीरे दिखा रहे हैं और अब दफनाने के लिए उसके शव को ले जाया जा रहा है कबर खुदी हुई है जहां पर उसको दफनाया जाएगा परिवार के लोग मौजूद हैं दो नाबालिक लड़के उसके अंद आखरी बार देखने के लिए शाहिस्ता आ सकती है अब पती अतीक एहमद माफिया डॉन और साथी देवर अश्रफ दोनों मारे गए हैं मर्डर हुआ है उनको भी दफनाया जा रहा है लेकिन ये कहा गया कि हो सकता आखरी बार देखने के लिए लेकिन पुश्टी नहीं हो पार रही है सबकी नजर है कि शाहिस्ता का आना उसका सरेंडर होगा क्योंकि यहां पर जो पुलिस बल्की मौजूद की है वो फॉरण उसे अरेस्ट करेंगा और ये देखिए तस्मीरे भी हम अंदर की दिखा रहे हैं समट अतीक एहमद और अश्रफ कांदे पर उस आखरी परिवार को उसी माफिया गिरी में छोक दिया पांच बेटे और देखिए आज पांचों बेटों की क्या हालत है असद एंकाउंटर में मारा गया दो जेल में है और दो नावालिक जो है जो डिटेंशन सेंटर में रखे गए हैं वो भी यहां पर आए हैं और भाई भी अश नाने की इस पक्रिया में शामिल होने के लिए अजासत दी गई है खबर ऐसी भी आई थी कि हर मुम्किन कोशिश की शाहिस्ता परवीन ने कि अपने बेटे असद को वो बचा ले किसी खारी देश में भेजना चाहती थी अतीक एहमद ने कई बार कोशिशे भी की जो हमारी स उलाम और असद मारे गए और फिर बीती रात पुलिस कस्टडी में जब मीजा की मौजूदगी थी तब माफिया डौन अतीक एहमद और उसका भाई अश्रफ दोनों गोलियों से भुन दिये गए और अब उनका शव कसारी मसारी केस कबरिस्तान में आया है जहाँ पर उसे दफनाया जा रहा है तमाम रस्म जो हैं जिसके साथ मिट्टी डाली जाती है उसके लिए करीबी लोग और उसके दोनों अतीक एहमद के दोनों ही जो नाबालिक पेटे हैं उन्हें डिटेंशन से यहाँ पर लाया गया है कबरिस्तान पहुचा है अतीक और अश्रफ का शव और मिट्टी में दोनों को अब दफन कर दिया जाएगा समठ जल्दी से चोटा सा रियाक्शन जिस प्रयागराज में खौफ फैलाता था उसी प्रयागराज में आज मिट्टी में दफन बिकुल अंजना मैं आईपियस अधिकारी से बात कर रहा था जो जिसकी तहनाती प्रयागराज में भी रही कौशामभी में भी रही उन्हों ने कहा कि आपने कहा इतना कि आतन के सामराज्य में परिवार को ढखेला अतीक एहमद ने चांद बाबा को 90 में मारा और खुद इ दहा नहीं रुका उसने अपने भाई अश्रफ को भी 2005 में जब राजुपाल बस्पा के विधायक की हत्या हुई उसके जरीए उसने अपने भाई अश्रफ को इसी आतन की दुनिया में डखेला और उसके बाद अश्रफ ने पूरा सामराज्य अतीक एहमद का सवार सच आग अश्रफ को और इस बार वो असद को लॉंज करना चाहता था हुमेश पाल की हत्या के साथ पर इस बार इस बार उसके मनसूब कामयाब नहीं हुए बुरी चूख हुई सबसे बड़ी बात यह कि शायस्ता इस पूरे मामलात में पूरी तरीके से जुड़ी रही पहले तो उ गुरी कांड में उसकी संलिपता पाई गई उसके अलाबा उसने असद को बचाने की काफी कोशिश करी किस तरह से असद को छुपाया जैसे कि उसने गुलाम का सहारा लिया तमाम पैतरे अपना पर सारे पैतरे पूरी तरीके से फेल हो गया और असर यह हुआ कि अतीक क्या होता है अलागी उसको लेक जूरी शिशल का स्टी मिल गई है जो इंगरे किया है पर जो सामराज है कितनों की जमीन कितनों की जमीन यहां पर प्रियागराज दुना हिए पास蛇श। कोई जवाब न रहता हो सत्यका संडक्षंद हमेशा अतिक अहमत के सर रहा अश्रफ के सर रहा जिसने उन्हें बेपरवाह बना दिया उनको लगा कि शायद उनसे बड़ा कोई है ही नहीं और केवल इक प्रियागराज की बात नहीं है अतिक सबसे पहले अश्रफ को और इस बार वो यही चीज असद में करता था जो सूतरों जानकारी दी उसको असद में भाविश दिखता था उसको लगता था कि वो असद जो है अतीक और अश्रफ की तरह ही उसके सामराज को आगे लेकर जाएगा पर किसी ने सही कहा है अगर रास्ता का आप गरत चुनेंगे तो शायद हच्र यही बिल्कुल तस्वीरे हम दिखा रहे है जहां पर अब रफन किया जा रहा है अतीक अहमत को यह उसका ब्रिस्तान की कसारी मसारी की तस्वीरें हैं यहीं पर असद को कल सुबा बीते दिन सुबा में डफन किया गया था और आज पोस्तमॉत्म करने के बाद दोनों को यहाँ पर दफ्न किया जा रहा है